दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मस्टर्ड के बारे में बात करने वाले हैं और Rapeseed Rapeseed मस्टर्ड जिसकी बात करते हैं, जो कि ये दोनों किसके अंदर आते हैं, ब्रेसिका जो है जीनस है, जीनस जो है इसका ब्रेसिका, और ये ब्रेसिका जो जीनस है काफ़ी वाइडर है, इसमें बहुत से आप देखोगे ग्रुप्स हैं, स्पीसीज हैं। तो पहले तो क्लियर कर लें कि दोस्तों जो मस्टर्ड है इसको याद रखिएगा, इसको ब्रेसिका जेंसिया भी बोलते हैं, ठीक। और जो ये आपका Rapeseed है इसको बोलते हैं हम ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस, ठीक है। और इसी Rapeseed को आप ये भी बोल सकते हो सरसों, तोरिया और लाही, जो कि Rapeseed को बोला जाता है। और जंसिया को आप बोल सकते हो राई, राया, लाहा, ये जो है इसको आप मस्टर्ड को बोल सकते हो। और दोस्तों यहाँ पर देखोगे जो दिया हुआ है कि यहाँ पंजेंसी होती है, ऑल the crucifers जो होते हैं उनमें पंजेंसी होती है। और ये पंजेंसी होती क्यों है, because of the isothiocyanate. और ये आइसोथियोसाइनेट है क्या, एक एंजाइम हाइड्रोलाइसिस जो प्रोडक्ट है किसका, ग्लूकोसिनोलेट का, जो कि ये सभी क्रूसीफर में पाया जाता है। और इसी जो टॉक्सिक प्रेजेंस ऑफ टॉक्सिक जो ये ग्लूकोसिनोलेट है जो केक में होता है, इसकी वजह से क्या देखोगे, this is unsuitable as a source of protein for both human और कैटिकल कैटल दोनों के लिए ये अनसुटेबल है। और इसी की वजह से जानते हैं कि ग्वाइटर जो है आप में डिजीज हो सकता है, जिसकी वजह से ये आपको आपके ग्रोथ को और डेवलपमेंट को अफेक्ट कर सकता है। इसलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने point five percent maximum limit, upper limit जो है फिक्स कर रखी है, पॉइंट फाइव परसेंट, याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है। इसके बाद कुछ वैरायटीज़ की बात किया, जैसे आपको यहाँ पर दिया, जैसे हम Rapeseed की बात कर लिए ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस, और इसी Rapeseed में देखोगे आप एक ब्राउन है, येलो, दो तरह के होते हैं Rapeseed, जिसको ब्राउन सरसों और येलो सरसों के नाम से जाना जाता है। और इसका बॉटनिकल नेम देख सकते हो ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस वैरायटी सरसों, ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस वैरायटी सरसों। और इसमें ब्राउन की सबसे जो कि अच्छी वैरायटी का यहाँ नाम दिया है, जैसे पूसा कल्याणी है, और येलो का जो है विनोय है। इसी तरह आप देखोगे इंडियन मस्टर्ड, जो कि मस्टर्ड को हमने बताया कि इंडियन मस्टर्ड के नाम से भी जानते हैं और राई के नाम से भी जानते हैं, और इसको ब्रेसिका जेंसिया बोलते हैं। ये काफ़ी पूछा भी जा जाता है आप लोगों से। और इसकी कुछ वैरायटीज़ जो हैं, जैसे मस्टर्ड की दे रखा है आपकी क्रांति है, लोहिनी है, वरुणा है जिसको टी फिफ्टी नाइन के नाम से जानते हैं, पूसा बोल्ड है जिसको आर एस थर्टी के नाम से जानते हैं। तो ये कुछ वैरायटीज़ हैं जो कि आप लोगों को मेमोराइज करनी चाहिए और ये कभी भी कहीं भी आपसे पूछा जा सकता है। डिफरेंस याद रखिएगा कि ये जो है Rapeseed को सरसों बोलते हैं और एक ब्राउन येलो।
आप तोरिया भी कह सकते हैं और लाहा भी कह सकते हैं, लेकिन इसको मस्टर्ड को आपको याद रखिएगा राई, राया और लाहा, इससे आप प्रोनाउन कर सकते हो। और इसी मस्टर्ड को इंडियन मस्टर्ड बोल, जिसे भी इसको ब्रासिका जेंसिया बोलते हैं। अब यहाँ पर कुछ न्यू रिलीज जो है वैरायटी है मस्टर्ड की, उनके बारे में देख लें तो यहाँ पर जैसे लक्ष्मी है, आशीर्वाद है, बसंती है एंड वसुंधरा, ये जो क्या है न्यू रिलीज है मस्टर्ड की, मतलब ब्रासिका जेंसिया की। तो इसको आप लोगों को मेमोराइज करना पड़ेगा, जो कि कहीं भी आपसे पूछा जा सकता है। और वैरायटी है एक जैसे पूसा जयकिशन और एनआरसी हाइब्रिड 506। दोस्तों जैसे मैं आपको बता दूं, जो पूसा जयकिशन जिसको बायो 902 भी बोलते हैं, ये फर्स्ट वैरायटी है जो कि ब्रासिका जेंसिया की, जो कि डेवलप की गई थी by the biotechnological tool use करके थ्रू द सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन से। और इसको जो डेवलप किया था by professor B L Chopra ji ने। तो पहली बात तो हमें ये समझना है कि सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन है क्या। तो याद रखिएगा पहली वैरायटी है जो कि बायोटेक्नोलॉजिकल अप्रोच को यूज करके जो कि वैरायटी डेवलप की गई, जो कि पूसा जय किसान है। ठीक, सोमैटिक सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन का मतलब होता है जैसे आ, कोई सेल है, ठीक, उसका सेल वाल आप रिमूव कर दो, ठीक है, तो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो रहेगा, ठीक है, उसके अंदर न्यूक्लियस है। तो इसी तरह से मान लीजिए पेरेंट ए है और इसी तरह से दूसरे का भी आप सेल वाल रिमूव कर दो विथ प्लाज्मा मेम्ब्रेन, आप यहाँ पर एक जो है दूसरा पेरेंट बी ले लो। देन इनका क्या करो आप, जैसे इन दोनों का आप जब ये जो दोनों ए एंड बी हैं इनका फ्यूज़न कराओगे तो आपको दिखेगा कि ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन ये दूसरे के जो ये जो न्यूक्लियस है ये जो है डिफ्यूज़ होंगे एक दूसरे में। देन एक सिंगल बन जाएगा जिसमें आपका ये आधा ये और आधा इसका न्यूक्लियस। तो ये जो हाइब्रिड डेवलप होगा ये यहाँ पर, इसको हम बोलते हैं सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन, याद रखिएगा। तो इस प्रोसेस के द्वारा ये जो है पूसा जयकिशन डेवलप की गई थी। यहाँ पर उसके बाद जो दिया हुआ है N N R C hybrid 506, ये फर्स्ट हाइब्रिड है मस्टर्ड की इन इंडिया, याद रखिएगा फर्स्ट हाइब्रिड है मस्टर्ड की, जो कि directorate of rapeseed and mustard ने भरतपुर से टू थाउजेंड नाइन में इसको रिलीज किया। और एनआरसी।
जो एक और हाइब्रिड आई 101, ये वैरायटी लेट सोइंग के लिए सूटेबल है, इरिगेटेड एरिया एमपी, यूपी और राजस्थान के लिए, ठीक है। अब यहाँ बात कर लेते हैं एक दूसरी वैरायटी का नाम है जो डबल जीरो वैरायटी, जिसको कैनोला के नाम से भी जानते हैं। कैनोला डबल जीरो है। डबल जीरो का मतलब यहाँ पर यह है कि यूरिक एसिड और ग्लूकोसिनोलेट इन दोनों का जो कंटेंट है थ्री परसेंट से लेस आपका यूरिक एसिड होगा और less than thirty micromoles per gram glucosinolate. अगर ये प्रॉपर्टी कोई वैरायटी रखती है तो उसको डबल जीरो वैरायटी कहते हैं। और उसमें जो मोस्ट जो अपना एक कैनोला है उसमें ये दोनों आपको प्रॉपर्टी मिलेगा, less than three percent uric acid और less than thirty micromoles per gram glucosinolate, इसलिए इसको डबल जीरो वैरायटी भी बोलते हैं। अब बात करते हैं हम जेनेटिकली मॉडिफाइड मस्टर्ड की। दोस्तों बता दें जेनेटिकली मॉडिफाइड मस्टर्ड, ये जो पहले जो हम वैरायटी जैसे बात किए थे बायोटेक्नोलॉजी की, वो जेनेटिकली मॉडिफाइड नहीं थे, लेकिन यहाँ पर अभी आपसे बता दूं जो हम बात करने वाले हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड, जो कि धारा मस्टर्ड हाइब्रिड अलेवन, ये genetically modified variety of mustard है जो कि डेवलप किया गया by the centre for genetic manipulation of the crop plant at Delhi university का जो साउथ कैंपस है वहाँ से इसको डेवलप किया गया। और जो रिसर्चर एट दिल्ली यूनिवर्सिटी थे उन्होंने इस हाइब्रिड को क्रिएट किया जो कि आपका धारा मस्टर्ड अलेवन है, यूजिंग वाराणसी और वारस्टार टेक्नोलॉजी फॉर जेनेटिक मॉडिफिकेशन। और ये जो डी एम एच अलेवन है ये हर्बिसाइड टॉलरेंट है और इन 2016 में ये इसको जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी जो होती है, जो भी जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट्स होते हैं उनको कमर्शियल कल्टीवेशन किया जाएगा या नहीं, उस वो कमेटी क्या करती है, अप्रूव करती है। और याद रखिएगा ये मिनिस्ट्री ऑफ आपका एनवायरनमेंट एंड फॉरेस्ट में आती है, environment environment and forest, not in the ministry of agriculture. कभी कभी पूछ भी लिया जाता है, तो याद रखिएगा ये ministry of environment and forest में आती है। और ये माना जाता है कि जो डी एम एच अलेवन है इसका यील्ड थर्टी परसेंट ज़्यादा है देन द ट्रेडिशनल रेफरेंस जो वैरायटी हमारी रेफरेंस वैरायटी है जो कि हम एज ए रेफरेंस यूज करते हैं नेशनल चेक के लिए, उससे थर्टी परसेंट इसका यील्ड ज़्यादा है। और इसके अलावा यहाँ पर इस बात करना चाहता है मस्टर्ड एफिड की, जिसको लिपेफिस इरेसिमी बोलते हैं दोस्तों, इसका जूलॉजिकल नेम है। और ये बहुत ही सीरियस पेस्ट है, बहुत ही माइन्यूट होता है, आप देखोगे ग्रीन कलर का रहता है। और ये क्या करता है, सकिंग टाइप का पेस्ट है। तो ये क्या करेगा, जो कि बहुत ही सीरियसली सक कर लेता है जो फ्लोरल पार्ट होती है मस्टर्ड का।
फ्लोरल पार्ट में, तो जिसके वजह से हमारी मस्टर्ड की काफ़ी यील्ड जो है रिडक्शन होता है। इसके अलावा जैसे भी पेंटेड बग है, लीफ माइनर है, डायमंड ब्लैक मॉथ, जो भी और भी इंसेक्ट हैं जो कि मस्टर्ड में लगते हैं। तो ये था अबाउट द मस्टर्ड जो इस बुक में दिया था, हमने रीडिंग किया और इसी क्रम में हम लोग आगे बढ़ेंगे। वीडियो कैसी थी कमेंट करके और लाइक करके बताइएगा, और आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो के इम्प्रूवमेंट के लिए ज़रूर कमेंट अगर कर सकते हैं तो ज़रूर कीजिएगा।